सो जय हिंद साथियों, एक बार फिर से स्वागत करते हैं आप सभी का आपके अपने परिवार Chhota Trader में। तो दोस्तों इस वीडियो में निफ्टी 50 और sensex के बारे में हम बात करने वाले हैं कि कल के ट्रेडिंग सेशन में निफ्टी 50 और sensex क्या मूवमेंट कर सकते हैं। जैसा कि आप सभी को पता है, डेली बेसिस पे यहाँ पे आप सभी को एनालिसिस वीडियो प्रोवाइड कराई जाती है और वो भी अच्छी खासी एक्यूरेसी के साथ। कैसे, कल की वीडियो में हमने बताया था कि ये बुलिश साइन है, 19,580 ये बुलिश साइन है। यहाँ से मैंने ग्रीन लाइन भी ड्रा की हुई थी, हॉरिजॉन्टल लाइन। यहाँ से मार्केट अगर ऊपर की तरफ जाती है तो क्रमशः आपको 19,650 का और 19,720 का ये टारगेट देखने को मिल सकता है। ये चीज़ें मैंने क्लियर बताई हुई थी, लेकिन हाँ साथ में बताया हुआ था कि अगर 19,650 के आसपास आती है तो आपको यहाँ से थोड़ा सा रिट्रेसमेंट लेवल या फिर यहाँ तक का फिर से एक रेंज देखने को मिल सकती है, चूँकि एक ये ये इंपॉर्टेंट रेंज थी, इसके बारे में कल मैंने डिस्कशन किया हुआ था। मैं केवल हवा हवाई में यहाँ पे बात नहीं कर रहा हूँ आपसे, मैंने बैकएंड में जो एनालिसिस की है उसके बिहाफ पे मैं आप सभी को यहाँ पे लेवल्स ड्रा करके बताता हूँ। प्रूफ के तौर पे आप हमारी प्रीवियस वीडियोस देख सकते हैं कि किस प्रकार से मैं आप सभी को एनालिसिस करके बताता हूँ एंड then उसके बाद में किस प्रकार से मार्केट ट्रेड करती है या फिर मार्केट व्याप करती है आप सभी के साथ। लेकिन आप सभी का अगर बेसिक कॉन्सेप्ट क्लियर है तभी आप लोग ऑप्शन ट्रेडिंग में प्रॉफिट बना पाएंगे, अदरवाइज मैक्सिमम लोग लॉस कर रहे हैं तो आप भी ही लॉस करेंगे। इसलिए मैं आप सभी से कहना चाहता हूं कि पहले लर्निंग then उसके बाद अर्निंग। लर्निंग के लिए आपको कहीं जाना नहीं है, यहाँ पे हमारे चैनल के माध्यम से आपको फ्री लर्निंग प्रोवाइड कराई जाती है और आगे भी प्रोवाइड कराई जाती रहेगी जब तक मैं हूं। इसलिए मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करता हूं कि नए हैं तो लाइक करके वीडियो को, चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके रख लीजिएगा। लाइव लर्निंग सेशन भी मैं आप सभी के साथ जुड़ता हूं लाइव लर्निंग के माध्यम से, ठीक है, तो आगे भी जुड़ूंगा। यहाँ पे मैंने एक जो स्ट्रेटजी आप सभी के साथ डिस्कस की हुई थी, हालांकि मैंने बैंक निफ्टी के लिए बताई हुई थी, आप सभी को आ, साथ में बताया था कि हर किसी चार्ट पे ये काम करती है, निफ्टी बैंक और निफ्टी 50 और फिर निफ्टी पे। तो यहाँ पे आप प्लस मार्क स्ट्रेटजी कैंडल देख सकते हैं कि यहाँ पे वर्क करी है। अगर इसको आप जो है यहाँ पे देखिए तो अच्छा खासा यहाँ पे 30 40 50 पॉइंट का प्रॉफिट तो आपको देखने को मिला ही मिला है। यहाँ पे जैसे ही रिजेक्शन लिया था, मैंने आप सभी को बताया हुआ था टेलीग्राम चैनल के माध्यम से कि 19,600 जो है जी आपका शायद की लेवल बताया हुआ था आप सभी को, ठीक है। तो जो आप अगर काफ़ी दिनों से मार्केट को वॉच कर रहे हैं या फिर देख रहे हैं तो आप सभी को सपोर्ट रेजिस्टेंस बारे में पता है, ट्रेंड लाइन बारे में पता है, बेसिक कॉन्सेप्ट क्लियर है, तो आप डेफिनेटली यहाँ पे चीज़ों को समझ गए होंगे। अदरवाइज पहले लर्निंग then earning. बात कर लेते हैं कि कल मार्केट में क्या हो सकता है। तो सबसे पहले हम यहाँ पे फिब रिट्रेसमेंट के लेवल से करेक्शन मोड में अगर मार्केट आती है, कल को गैप डाउन होती है तो मैक्सिमम क्या लेवल्स हो सकते हैं, इस चीज़ को हम फाइंड करने के लिए यहाँ पे हम फिब रिट्रेसमेंट का लेवल लगाते हैं और 680 के आसपास में ये लेवल निकल के आता है, ठीक है। अब मैं इसको हटाता हूँ यहाँ से, तो यहाँ पे हमें क्या देखने को मिल रहा है, एक तीस पॉइंट की रेंज मिल रही है। इसको हम थोड़ा सा यहाँ पे बफर करेंगे, 640 के आसपास में लाएंगे। अब ये 40 पॉइंट की रेंज हो गई। अब रेंज ऐसे ही मैंने नहीं बताई है आप सभी को।
इसको कर लेते हैं 600 पे। थोड़ा सा यहाँ पे सिर्फ चेंजेस है, बाकी और ज़्यादा कुछ चेंजेस यहाँ पे आपको देखने को नहीं मिलेंगे। ठीक है, तो हमारे कहने का मतलब ये है कि अगर मार्केट गैप डाउन होती है 19,680 के आसपास में मिलती है तो हम यहाँ से कॉल साइड में बाइंग कर सकते हैं 20-30 पॉइंट के स्टॉप लॉस के साथ। 19,750 का यहाँ पे हमें टारगेट फिर से देखने को मिल सकता है। तो हम 19,750 पे एक हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रा करते हैं कुछ इस प्रकार से, और 50 का लेवल यहाँ पे ये है। दोस्तों मैंने वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी के लिए डिस्क्लेमर दे दिया हुआ था, तो डिस्क्लेमर पहले रीड कर लीजिएगा, अदरवाइज नहीं किया तो यहाँ पे चल रहा होगा डिस्क्लेमर लाइन में, तो इसे भी रीड कर लीजिएगा। वैसे भी बता दूं शॉर्ट फॉर्म में आप सभी को कि मैं सेबी रजिस्टर्ड नहीं हूं और ना ही फाइनेंशियल एडवाइज़र हूं आप सभी का, तो इसलिए ये वीडियो सिर्फ और सिर्फ लर्निंग पर्पज़ के लिए है। सीखिए, समझिए, जानिए, देन उसके बाद में कुछ करिए। अपने बिना फाइनेंशियल एडवाइज़र के संपर्क किए आप किसी भी प्रकार की बाइंग एंड सेलिंग मत कीजिएगा, शेयर मार्केट जोखिमों के अधीन है। देखिए यहाँ पे मैंने 19,750 का लेवल लगा तो दिया है, लेकिन मैं इसको थोड़ा सा करेक्ट करूँगा 40 के आसपास में। क्यों? क्योंकि यहाँ पे मुझे रेजिस्टेंस अच्छा खासा देखने को मिला है। जब ये 19,040 का लेवल ब्रेक करेगा, 19,000 सॉरी 19,740 का लेवल ब्रेक करेगा तो यहाँ पे सस्टेन रहना चाहिए। और जैसे 50 का लेवल क्रॉस होता है हम यहाँ पे 19,820 और 19,900 के लिए बैठ सकते हैं। ठीक है, ये मेरा व्यू है, बाकी कल क्या होता है कल देखा जाएगा। और ये हम यहाँ पे 19,740 के नीचे जब तक रहती है तब तक मार्केट इसी रेंज में 19,680 के रेंज में मूवमेंट कर सकती है। यहाँ पे आने के बाद ऊपर जा सकती है। एक चीज़ और, ये यहाँ पे एक बॉक्स क्रिएट की है, तो सिंपल बॉक्स स्ट्रेटजी में मैंने आप सभी को बताया है। कल के ट्रेडिंग सेशन में अगर इसी रेंज में ओपनिंग कराती है, ये पाँच मिनट के टाइम फ्रेम पे मैंने निफ्टी फिफ्टी का चार्ट लगाया हुआ है, कल के ट्रेडिंग सेशन में अगर इसी प्रकार से ओपनिंग कराती है तो यहाँ पे हमें वेट करना है, या नीचे की तरफ जाती है तुम क्रमशः नीचे की साइड में ढूंढेंगे अपनी अपॉर्चुनिटी। अगर इसको ब्रेकआउट करके ऊपर की तरफ जाती है तो मैंने बता ही दिया। मार्केट अगर नीचे गिरावट करेगी करेगी तो मैक्सिमम दो इंपॉर्टेंट लेवल 19,680 और 19,640 ये इंपॉर्टेंट लेवल हैं। बहुत ज़्यादा गैप डाउन कर जाती है तो 19,600, बस अभी के लिए यही तीन लेवल नीचे की साइड में सपोर्टिंग लेवल के काम बतौर काम करेंगे। बात कर लेते हैं sensex की। तो sensex में देखिए भैया, sensex का चार्ट लगाना है तो sensex का चार्ट हम यहाँ पे लगा दिए हैं। sensex की एक्सपायरी में हमने आप सभी को शायद बताया हुआ था एनालिसिस वीडियो में, तो लगभग यहाँ पे कुछ लेवल लगे हुए हैं और वो लेवल भी यहाँ पे आज भी देखिए कितना बेहतरीन वर्क किए है। यहीं से मार्केट जो है ऊपर की तरफ कितना अच्छा मूव करी है। खैर sensex के जितने भी लेवल हैं हम यहाँ से डिलीट करते हैं, देन उसके बाद में पाँच मिनट के टाइम फ्रेम से करते हैं इसको पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम पे। पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम पे करते हैं तो हमें क्या देखने को मिल रहा है, हमें एक जो ब्रेकआउट देखने को मिला या फिर यूं कहें कि जो इंपॉर्टेंट की पॉइंट है वो पैंसठ हज़ार छः सौ का है, और वो क्यों है वो मैं अभी आप सभी के साथ डिस्कस कर रहा हूँ। पैंसठ हज़ार छः सौ का, four sixty five thousand six hundred का, ठीक है। अब ये क्यों है इस चीज़ को आप सभी लोग समझिएगा, देखिएगा चार्ट पे ऑब्जर्व कीजिएगा। फिलहाल वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी ना हो जाए इसलिए सिर्फ मैं आप सभी के साथ लेवल ही डिस्कस कर रहा हूँ। और 600 के नीचे अगर हम इसको थोड़ा सा लाते हैं, ये नीचे ऊपर एक सेकंड के लिए मैं थोड़ा सा यहाँ पे देख लेता हूँ, अगर मार्केट नीचे की तरफ आती तो कैसे कहाँ पे रिट्रेस कर सकती है फॉर इंट्राडे। हम यहाँ से करेंगे लेवल मार्क और 600 से कर देंगे 650, बेस्ट है 650 का लेवल, 660 हो गया, ओके नो प्रॉब्लम। अब यहाँ पे देखिए ये इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल का काम करेगा। अगर इसके नीचे मार्केट इनके जाती है वैसे तो जाने वाली है नहीं, अगर nineteen thousand sorry sixty five thousand six hundred sixty के नीचे जाती है तो आपको क्रमशः फिर जो गिरावट देखने को मिलेगी वो सिक्सटी फाइव थाउजेंड फोर हंड्रेड और सिक्सटी फाइव थाउजेंड के आसपास भी लेवल हमें देखने को मिल सकते हैं, मतलब पाँच छः सौ पॉइंट की गिरावट देखने को मिलेगी। लेकिन कल बहुत ही कम चांसेस हैं कि कल नीचे की साइड में यहाँ पे हमें देखने को मिले चीज़ें। अगर ऊपर की तरफ रहती है तो हमारा क्या व्यू होना चाहिए, यहाँ पे सबसे पहले रिट्रेसमेंट लेवल इंट्राडे बेसिस पे हम कनेक्ट करते हैं इसको इस प्रकार से, ठीक है। जहाँ से एक सेकंड, यहाँ से ब्रेकआउट हुआ है और यहाँ से बाइंग जोन भी है, तो नाइनटी सिक्स एक second sixty five thousand nine hundred eighty ये वाला लेवल, देन इसके बाद में एट हंड्रेड टेन के आसपास का लेवल, ठीक है। और कल अगर ब्रेकआउट करती है आज का हाई यानी कि 300 के आसपास का लेवल, यहाँ पे हम इसको बफर, ओके ठीक है, समझ गए। तो आज का जो लेवल होने वाला है वो इस प्रकार से होने वाला है sensex में। अब यहाँ पे देखिए एक दो एक तो इंपॉर्टेंट रेंज ये है कि 65,980 से लेकर के ये रेंज नोट कर लीजिएगा 66,300 की ये रेंज आपको देखने को मिल सकती है sensex में अगर मार्केट गैप डाउन या फिर फ्लैट ओपनिंग कराती है तो। एक चीज़ ध्यान रहे, अगर इसके आसपास में गैप डाउन ओपनिंग कराती है देन उसके बाद सस्टेन होने के बाद में ब्रेकआउट करती है तो हमें अपर साइड के चांसेस मिल सकते हैं sixty six thousand sixty six thousand five hundred और sixty six thousand seven hundred twenty का नेक्स्ट लेवल मुझे देखने को मिल सकता है। इसको मैं चार्ट पर भी ड्रा कर कर रहा हूँ और आप लोग भी ड्रा कर लीजिएगा चार्ट पे अगर करना चाहें तो। 720 के आसपास और एक 580 के 500 ले लेते हैं राउंड फिगर में, ठीक है, मतलब 200 पॉइंट का अप साइड का, ये अपर साइड के टारगेट्स हो सकते हैं अगर इसको ब्रेकआउट करती है तो, ठीक है। अदरवाइज 65, एक सेकेंड में साफ साफ लिखने का प्रयास करता हूँ, 65,980 से लेकर के 66,300 की ये एक इंपॉर्टेंट रेंज होगी कल के ट्रेडिंग सेशन के लिए, अगर मार्केट फ्लैट या फिर गैप डाउन ओपनिंग कराती है तो। अदरवाइज ऊपर की साइड में 66,300 के बाद में फिर 500 का ये लेवल, देन उसके बाद में 720 का ये लेवल हमें देखने को मिल सकता है। नीचे क्रमशः मैंने आप सभी को बता ही दिया। वीडियो कैसी लगी आप सभी लोग कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, उस लिंक के थ्रू आप ज्वाइन कीजिएगा। अदरवाइज सर्च करके जाएंगे तो मेरे नाम से बहुत सारे फेक चैनल हैं, तो भले ही मत ज्वाइन कीजिएगा मेरे दोस्त, लेकिन फेक चैनल ज्वाइन मत कीजिएगा, क्योंकि मैं आप सभी के लिए बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट सभी चीज़ें प्रोवाइड कराता हूँ, लेकिन वहाँ पर आप सभी को किसी भी तरह से गुमराह किया जा सकता है अगर फेक चैनल ज्वाइन कर लेंगे तो, इसलिए प्लीज़ फेक चैनल मत ज्वाइन कीजिएगा। डिस्क्रिप्शन में जो लिंक मिलेगी आपको उसी लिंक के थ्रू ज्वाइन कीजिएगा। लिंक पे क्लिक करके जाएंगे सीधा हमारे टेलीग्राम चैनल पे आएंगे। मिलेंगे दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम, take care, bye bye, all of you.